फेवर की इन्वेस्टिगेशन थी उसको तो छुपा लिया और जो उन्होंने खुद का झूठ का पुलिंदा तैयार किया था डेरा फॉलोअर्स के खिलाफ उसको कोर्ट के समक्ष रख दिया। कोर्ट में भी स्टेट ऑफ Punjab ने कोर्ट को बार बार गुमराह करने की कोशिश की। हाई कोर्ट ने आज ये सुनवाई करते हुए पूज्य गुरु जी की इस याचिका को अलाउ कर दिया है। सबसे बड़ा कारण इस डॉक्यूमेंट को छुपाने का यही है क्योंकि ये dera sacha sauda के फॉलोअर्स की बेगुनाही का बहुत बड़ा सबूत है अपने आप में। माननीय हाई कोर्ट में पूज्य गुरु संत gurmeet ram rahim सिंह जी इंसान जी द्वारा एक याचिका लगाई गई थी। वो याचिका डॉक्यूमेंट्स को लेकर लगाई गई थी। जब CBI इस बेअदबी मामले की जांच कर रही थी तो CBI ने कंप्लीट साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन इस केस में की थी और साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन करने के पश्चात उन्होंने CBI कोर्ट मोहाली में क्लोजर रिपोर्ट दायर की थी, जो डेरा फॉलोअर्स की बेगुनाही का सबूत था, जिसमें CBI ने डेरा फॉलोअर्स को बेगुनाह साबित किया था कि इनका कोई किसी तरह का बेअदबी करवाने में कोई हाथ नहीं है। तो उसके पश्चात जब स्टेट ऑफ Punjab ने इसकी इन्वेस्टिगेशन ली तो माननीय हाई कोर्ट द्वारा स्टेट ऑफ Punjab को ये डायरेक्ट किया गया था कि जब भी आप अपनी इन्वेस्टिगेशन की सप्लीमेंट्री रिपोर्ट कोर्ट के अंदर दायर करेंगे तो आपने जो CBI की इन्वेस्टिगेशन के डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स अपनी इन्वेस्टिगेशन के साथ आपने मजिस्ट्रेट के समक्ष सारे तथ्यों को रखना होगा। उसके बाद मजिस्ट्रेट उसके ऊपर कॉग्निजेंस लेगा। लेकिन स्टेट ऑफ Punjab ने क्या किया, जो CBI की साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन थी, जो अक्यूज के फेवर की इन्वेस्टिगेशन थी, उसको तो छुपा लिया और जो उन्होंने खुद का झूठ का पुलिंदा तैयार किया था डेरा फॉलोअर्स के खिलाफ उसको कोर्ट के समक्ष रख दिया। तो जब ये कागजात, ये डॉक्यूमेंट्स हमने एप्लीकेशन लगाई सीजीएम चंडीगढ़ के समक्ष कि हमें ये डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करवाए जाएं, तो वहाँ भी स्टेट ऑफ Punjab ने कोर्ट को गुमराह करने का काम किया और वहाँ पे उन्होंने कोर्ट के समक्ष कहा कि जो ये डॉक्यूमेंट्स मांग रहे हैं हम ऑलरेडी इनको प्रोवाइड करवा चुके हैं। और सीजीएम चंडीगढ़ ने हमारी उस एप्लीकेशन को उनके रिप्लाई के बिहाफ पे डिसमिस कर दिया। उसके पश्चात ट्रायल कोर्ट कॉपी ब्रांच में हमने एक एप्लीकेशन लगाई कि जो ये स्टेट ऑफ Punjab ने अपने रिप्लाई में कहा है कि हमने सभी डॉक्यूमेंट्स कोर्ट के रिकॉर्ड पर रख दिए हैं, तो हमें वो डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करवाए जाएं। तो उसके बाद कॉपी ब्रांच की जो रिपोर्ट आई उसमें कॉपी ब्रांच ने रिपोर्ट ये की कि जो डॉक्यूमेंट्स आप हमसे मांग रहे हैं वो पार्ट ऑफ रिकॉर्ड नहीं है कोर्ट का, कोर्ट की रिकॉर्ड पर वो डॉक्यूमेंट्स नहीं है। उसके पश्चात पूज्य गुरु संत gurmeet ram rahim सिंह जी इंसान जी द्वारा हाई कोर्ट में ये याचिका दायर की गई और यहाँ तक कि हाई कोर्ट में भी स्टेट ऑफ Punjab ने कोर्ट को बार बार गुमराह करने की कोशिश की, ये कहकर कि ये जो डॉक्यूमेंट्स मांग रहे हैं वो हम इनको सभी प्रोवाइड करवा चुके हैं, ये केस डायरी मांग रहे हैं जो कि हम प्रोवाइड नहीं करवा सकते। तो कोर्ट के समक्ष हमारे जो एडवोकेट थे चेतन मित्तल जी, उन्होंने बिल्कुल क्लियरली कहा कोर्ट को कि हम केस डायरी बिल्कुल नहीं मांग रहे हैं। हम जो माननीय हाई कोर्ट ने स्टेट ऑफ Punjab को कहा था जो कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स CBI के देने के लिए, हम सिर्फ उन्हीं डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहे हैं। तो माननीय हाई कोर्ट ने आज ये सुनवाई करते हुए पूज्य गुरु जी की इस याचिका को अलाउ कर दिया है और स्टेट ऑफ Punjab को कहा है कि एक हफ्ते के अंदर अंदर आपने ये सारे डॉक्यूमेंट इनको प्रोवाइड करवाने हैं। तो ये सारा मामला था जो आज पूज्य गुरु जी की पटिशन को माननीय हाई कोर्ट ने अलाउ किया है। सबसे बड़ा कारण इस डॉक्यूमेंट को छुपाने का यही है क्योंकि ये dera sacha sauda के फॉलोअर्स की बेगुनाही का बहुत बड़ा सबूत है अपने आप में, जो एक कंप्लीट साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन करके, जिसमें पोस्टरों के ऊपर फिंगरप्रिंट्स की इन्वेस्टिगेशन हुई हो, राइटिंग एक्सपर्ट्स की जो रिपोर्ट्स आई है और लाई डिटेक्शन टेस्ट हुए हैं, साइकोलॉजिकल टेस्ट हुए हैं, इस तरह के साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन है। उसके पश्चात ही CBI ने dera sacha sauda के फॉलोअर्स को बेगुनाह साबित किया था और उसी की वो क्लोजर रिपोर्ट पेश की थी। इसलिए स्टेट ऑफ Punjab उसको छुपाना चाह रही है ताकि वो अपने झूठ के पुलिंदे में कामयाब हो जाए।